जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Vijaypath Education की तरफ से। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं आज का क्वेश्चन पेपर JBT TET का। आज question paper Himachal Pradesh education school board Dharamshala के द्वारा कंडक्ट करवाया गया 26 नवंबर 2023, यानी कि आज के दिन थोड़ी देर पहले जो है इसका पेपर जो है वो कंडक्ट करवाया गया था। तो उसको आज हम मैथ के सेक्शन को उसको हम कवर करेंगे। सो जल्दी से आप जुड़ जाइए। 26 नवंबर 2023 का ये क्वेश्चन पेपर रहेगा। मैथ के सेक्शन को हम कंप्लीट डिटेल के साथ विद सॉल्यूशन के साथ हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा, कौन सी ट्रिक लगेगी, डायरेक्ट हम सॉल्यूशन निकालेंगे। क्योंकि अभी तक जो आपको अदर चैनल्स के ऊपर क्लासेस मिली हैं उन्होंने सिर्फ जो है आपको आंसर की प्रोवाइड करवाई है। मैं डायरेक्ट सॉल्यूशन के साथ आपको यहाँ पे जो है वो सॉल्व करवाऊंगा। तो जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं। और आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले अगर आप वीडियो में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो देखिए सेक्शन मैथ का हम आज सॉल्व करेंगे, सेक्शन फोर्थ है। और अगर मैं सीरीज की बात करूं तो सी सीरीज को जो है वो मैं डिस्कस कर रहा हूं। JBT TET का आज पेपर कंडक्ट करवाया गया जिसमें 91 क्वेश्चन मैथ का था। देखिए इसमें बोला गया पी क्यू आर एक त्रिभुज है जिसमें पी जो है वो समकोण है, पी क्यू 10 सेंटीमीटर, पी आर 24 सेंटीमीटर। तो आपको क्यू आर पूछी थी। देखिए क्यू आर का मतलब है आपको कर्ण पूछा था, पाइथागोरस थ्योरम आपको लगानी थी। कर्ण का स्क्वायर बराबर है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये डायरेक्ट फॉर्मूला लगता है। कर्ण का स्क्वायर आपका ऐसे ही रहेगा क्योंकि क्यू आर आपको निकालना है। आधार दिया था 24, 24 का स्क्वायर आपका कितना होता है 576 होता है। और एल यानी कि लंब जो था ये आपके पास दिया था 10 का स्क्वायर, 10 कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 100, तो ये टोटल कितना बन गया 676। अब ये कर्ण का स्क्वायर है, स्क्वायर दूसरी तरफ जाएगा तो अंडर रूट लगेगा। 676 किसका रूट होता है, 26 का रूट होता है। तो 26 कौन से ऑप्शन में था, ऑप्शन बी जो था वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर था। 91 का ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 92 के ऊपर डिस्कस करते हैं। 0.65 को आपको प्रतिशत में बताना था। देखिए इसको ओपन करना है, 0.65 था तो आप क्या कीजिए पहले पॉइंट हटाइए, पॉइंट के आगे दो अक्षर हैं तो दो जीरो लग गई। जब प्रतिशत में चेंज करते हैं तो गुणा 100 की जाती है, 100 से आपका 100 कट गया तो आंसर कितना आना था, आंसर आना था पैंसठ प्रतिशत। तो इसका जो राइट आंसर था वो है ऑप्शन सी, पैंसठ प्रतिशत इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 93 क्वेश्चन है, इसमें साधारण ब्याज का आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। बिल्कुल आसान मैथ का सेक्शन पूरा का पूरा इजी आया था। जब मैंने इसको अभी इसकी जो है वो आंसर की बनाई तो मैं सिर्फ एक क्वेश्चन में यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को उसका फॉर्मूला याद नहीं आया था, मैंने 29 क्वेश्चन अपने जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट कीजिए। तो आप भी यहाँ पे ट्राई करें कि आपके भी जो मैक्सिमम क्वेश्चन है 25 से ज़्यादा जो है वो सही होने चाहिए। तो देखिए एसआई का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, क्या होता है, P R T by hundred, P R T by hundred इसका फॉर्मूला है। तो साधारण ब्याज देखिए कितना दिया था, पैंतालीस रुपये दिया था, ठीक है। प्रिंसिपल आपको निकालना था, रेट आपको कितना दिया था, नाइन परसेंट रेट दिया था और टाइम था एक साल, तो गुणा एक कर देंगे बटा सौ कर देंगे। यहां से जब आप पी की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो पैंतालीस एज इट इज है, सौ नीचे से चला जाएगा ऊपर और ये नौ और एक कहाँ आ जाएंगे, नीचे आ जाएंगे। तो नौ को एक पैंतालीस से काटा, नौ पंजे पैंतालीस, पाँच को सौ से किया, यानी कि आंसर क्या आ गया पाँच सौ। ऑप्शन डी जो था वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। तो ये आपके बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन थे। नेक्स्ट 94 क्वेश्चन है, देखिए इसमें बोला था क्रय विक्रय के सौदे में कितना लाभ या कितना हानि हुई जब एक स्कर्ट ढाई सौ रुपए में खरीदी और डेढ़ सौ रुपए में बेची, यानी कि डायरेक्ट पता चल रहा है कि हानि हुई है, तो ऑप्शन ए या फिर डी ही हमारा राइट आंसर रहेगा, क्योंकि महंगी चीज खरीदी है सस्ते में बेची है, तो ढाई सौ की खरीदी और डेढ़ सौ में बेच दी, यानी कि सौ रुपए का आपको घाटा हुआ, ये लॉस हुआ। हमेशा सीपी के ऊपर कैलकुलेट किया जाता है, लॉस परसेंट का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, loss by CP into hundred, ये फॉर्मूला है लॉस सौ का बटा सीपी, यानी कि ढाई सौ गुणा करेंगे सौ से, कैलकुलेट कीजिए। ये आपकी <clears throat> जीरो से जीरो कट की, पच्चीस चौका सौ, दस को चार से किया कितना आंसर आएगा चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट क्या हुआ, लॉस हुआ। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 क्वेश्चन, इसमें बिल्कुल यूनिक क्वेश्चन जो था आपके पास ये पूछा गया था, सॉल्व कीजिए आप इसको। सो, काफी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, क्योंकि ज्यादातर बच्चों ने ये क्वेश्चन आई थिंक मेरे अकॉर्डिंग जो है वो गलत किया है, क्योंकि हमें जो परिमाप का फॉर्मूला पता होता है वो होता है एक वृत्त का परिमाप, यानी कि वो होता है टू पाई आर, लेकिन अर्धवृत्त में हम क्या करते हैं इसको आधे से भाग कर देते हैं, यानी कि फॉर्मूला बन गया पाई आर. तो नहीं, जब अर्धवृत्त की बात की जाती तो इसका जो पैरीमीटर है वो पाई आर नहीं आता, इसका जो फॉर्मूला है वो है pi r plus two R, ये इसका फॉर्मूला रहेगा। इस फॉर्मूले में आपको वैल्यू फिल करनी थी, आपका आर जो है वो कॉमन आ जाएगा, तो फॉर्मूला बन गया पाई प्लस टू, ठीक है। आर की वैल्यू आपके पास देखिए, व्यास दिया था दस सेंटीमीटर, तो आर कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा पांच, यानी कि रेडियस आधा होता है। पाई की वैल्यू आपको पता है बाईस बटा सात और जमा दो, इसको ओपन करेंगे आप, ये पांच बाहर है आपका, ये सात आ जाएगा नीचे, यह आ जाएगा बाईस और सात दूनी चौदह, ठीक है। एलसीएम ले लिया मैंने, बाईस और चौदह कितने आ गए, बाईस और चौदह हो गए यहाँ पे छत्तीस और छत्तीस बटा सात, तो पांच गुणा छत्तीस और बटा सात जब आप करेंगे तो इसका जो राइट आंसर है वो आना था पच्चीस पॉइंट सात, ऑप्शन बी इसका जो है वो सही आंसर था। फॉर्मूला ध्यान में रखना, फॉर्मूला ये है आपके पास pi r plus two R, ये होता है किसी अर्धवृत्त का परिमाप निकालने का फॉर्मूला। तो <clears throat> ऑप्शन बी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट देखिए नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन दिया गया था, एक्स बाई टू, उस तरफ से आपको क्या करना था, एक्स, एक्स बाई थ्री जो है वो इस तरफ ले आना था, तो माइनस में हो जाना था। उस तरफ आपके पास क्या बचा है, एक बटा चार तो आपके पास एज इट इज बचा है, प्लस एक बटा चार था, और इस तरफ से जब आप माइनस एक बटा पाँच को दूसरी तरफ ले गए तो ये हो गया प्लस एक बटा पाँच। अब दोनों को ओपन करना था, पहले इस, इस वाली टर्म को ओपन कीजिए, ठीक है, तीन दूने छः, ये आ जाएगा तीन एक्स माइनस के दो एक्स बराबर है, फिर इसको आप कीजिए चार पंजे बीस, एलसीएम लेंगे, ये पाँच और प्लस चार। <clears throat> अब ओपन कीजिए, तीन एक्स में से दो एक्स चले गए, एक एक्स बटा छः आ जाएगा, ये पाँच और चार नौ बटा बीस। अब ये छः नीचे से कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, इस तरफ चला गया। कटिंग कीजिए, दो से आप काट दीजिए तीन, दो से काटा दस, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस बटा दस इसका राइट आंसर था, यानी कि इस क्वेश्चन का भी आंसर क्या था, ऑप्शन बी था। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक सम पंचभुज का परिमाप सौ सेंटीमीटर है, प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। किसी भी <clears throat> किसी भी आकृति का जब आपसे परिमाप पूछा जाता है, सिर्फ आपके वृत्त को छोड़ के या फिर सफेयर को छोड़ के, उसका मतलब है जो अभी आपके पास साइड्स दी हैं उन सभी का सम, तो यानी कि पंचभुज यानी कि पांच गुणा साइड, पांच गुणा साइड, तो किसके बराबर आना था, सौ के बराबर आना था। पांच से सौ कट गया तो यानी कि बीस, तो एक साइड कितनी की, बीस की। तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर क्या था, बीस था। अगला क्वेश्चन देखिए अट्ठानवे, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन दिया गया था। अलजेब्रा में आपसे फॉर्मूले पूछे जाते हैं, ए की पावर m अपॉन ए की पावर n, इसका मतलब होता है ए की power m minus n, a की पावर m माइनस एन, जो कि आपके ऑप्शन नंबर ए में दिया गया था, ए की पावर m माइनस एन। तो अट्ठानवे का राइट आंसर है ऑप्शन ए। नाइन्टी नाइन की बात करते हैं, माल से लदा एक ट्रक पच्चीस मिनट में चौदह किलोमीटर चलता है, तो आपको बताना था पांच घंटे में कितनी दूरी तय करेगा। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। देखिए सिंपल सा फॉर्मूला है, speed is equal to distance over time. पहले स्पीड निकालेंगे, डिस्टेंस हमारे पास दिया गया है चौदह किलोमीटर, टाइम दिया गया है पच्चीस मिनट, लेकिन इस मिनट को चेंज करना है आवर्स में, तो हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे किससे, सिक्सटी से, ठीक है। अब ये सिक्सटी कहाँ चला जाएगा, नीचे से कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो आपके पास ये स्पीड बन गई, पांच से काट दीजिए पांच बार और ये पांच से कटा बारह बार, आपके पास आ गया चौदह गुणा बारह। तो चौदह गुणा बारह का मतलब होता है, चौदह गुणा बारह का मतलब एक सौ अड़सठ बटा पाँच, ठीक है। ये आपके पास क्या आ गई, स्पीड निकल के आई, ये आपके पास स्पीड निकल के आई। अब आपने स्पीड का फॉर्मूला फिर से लगाया, एक सौ अड़सठ बटा पाँच लगाया, और यहाँ पे था डिस्टेंस अपॉन टाइम, टाइम इस बार दिया है पांच घंटे, पांच से पांच कट गए तो डिस्टेंस एक सौ अड़सठ किलोमीटर, जो कि ऑप्शन नंबर किस में था, ऑप्शन नंबर बी में आपके पास दिया गया था। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सो हंड्रेड क्वेश्चन है, पाँच मीटर का दस किलोमीटर से अनुपात आपको बताना था। पाँच किलो, पाँच मीटर का दस किलोमीटर से अनुपात। देखिए इस तरफ आप लिखेंगे पाँच मीटर और इस तरफ आप लिखेंगे दस किलोमीटर। जब भी अनुपात आपको निकालना है हमेशा छोटी वैल्यू में आपको कन्वर्ट करना है, यूनिट बराबर होने चाहिए। अगर मीटर है तो इस तरफ भी मीटर है, अगर यहाँ पे किलोमीटर है तो इस तरफ भी किलोमीटर करना है आपको, लेकिन आपकी मेजोरिटी जो है वो जाती है छोटे यूनिट के साथ। तो मीटर छोटा है तो हम छोटे में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि 10 किलोमीटर को हम क्या करेंगे, मीटर में चेंज करेंगे, तो गुणा किससे की जाती है, हजार से की जाती है। ठीक है, पाँच से दस कट गया दो बार, तो यहाँ पे बचा एक और यहाँ पे बचा कितना, दो हजार। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन नंबर ए। ये हंड्रेड क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक सौ एक, अनिल ने अपनी रसोई के फर्श पर <clears throat> वर्गाकार टाइलें लगाने की सोची। टाइल का हर किनारा दस सेंटीमीटर का है और जो रसोई है यानी कि जो कमरा है उसकी लंबाई दो सौ बीस और चौड़ाई एक सौ अस्सी है। तो पहले आप एरिया निकाल लीजिए, एरिया कितना आएगा, एरिया का फॉर्मूला होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी कि दो सौ बीस गुणा एक सौ अस्सी आपने कर दिया। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लीजिए, यहाँ पे गुणा करने पे आएगा आपके पास तीन सौ छियानवे और दो जीरो, ये गुणा करने पे आ गया। ठीक है, ये आ गया कमरे का एरिया, रसोई का एरिया। अब देखिए टाइल जो है वो दस सेंटीमीटर की है, ठीक है, तो इसका एरिया भी निकाल लीजिए, यानी कि एक टाइल इस, इस तरीके से है, ये दस सेंटीमीटर, ये भी दस सेंटीमीटर, तो टाइल का एरिया कितना आएगा, दस गुणा दस यानी कि सौ आ गया। अब आपके पास three nine six zero zero area है और आप दस एरिया सौ के एरिया के हिसाब से टाइल लगाना चाहते हैं, दो जीरो से दो जीरो कट गई, यानी कि आपके पास तीन सौ छियानवे टाइलें जो हैं वो आप लगाएंगे, यानी कि option C is the right answer. Next question है वन जीरो टू क्वेश्चन, तो इसमें आपको लघुत्तम रूप में लिखना था, तो पहले आप पॉइंट हटाइए, दो तीन चार, यहाँ पे पॉइंट है तो दो तीन चार और पॉइंट के आगे दो अक्षर हैं इसलिए नीचे आ जाएगा जीरो। इसको आप दो से कट कीजिए, ये आपके पास एक सौ सत्रह और नीचे आ जाएगा पचास। ठीक है, अब मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, पचास, पचास दूने सौ और सौ में कितने ऐड करें, एक सौ सत्रह बने सत्रह, दो से ही सतारह बटा पचास, दो से ही सतारह बटा पचास, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन वन जीरो थ्री है, तो बिल्कुल सही सॉल्यूशन जो है वो यहाँ पे हमारे एक स्टूडेंट के द्वारा किया गया है, जिन्होंने हमें ये जेबीटी का पेपर जो है वो सेंड किया है। काफ़ी अच्छा एग्जाम उनका हुआ है, तो मैं उनको भी thanks करना चाहता हूँ कि उन्होंने अपना एक क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ फॉर्मेट जो है वो हमें प्रोवाइड करवाया, तो उनका भी तहे दिल से धन्यवाद है। बहत्तर किताबों का भार जो है वो नौ केजी है, चालीस किताबों का भार आपको बताना है। देखिए बहत्तर किताबों का भार कितना आ गया, नौ केजी आ गया, तो एक किताब का भार आ गया नौ बटा बहत्तर, और आपको कितना का करना है, चालीस का निकालना, गुणा चालीस कर दीजिए, नौ अट्ठे बहत्तर, आठ पंजे चालीस, तो आंसर कितना आ गया, पाँच के जी आ गया, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए वन फोर है, इसको काफी अच्छे तरीके से आप करें, भाग को चेंज कीजिए गुणा में तो सामने वाली रकम हो जाती है उल्टी, अपोजिट कर दीजिए, तेरह पंजे पैंसठ, पांच तिया पंद्रह और नीचे माइनस चार, तो आंसर क्या बना, माइनस पंद्रह बटा चार। ये भी आपका राइट आंसर है, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 105 क्वेश्चन, काफी अच्छा क्वेश्चन था। त्रिज्या आपके पास दी गई थी, यानी कि रेडियस जो था वो 3.5 दिया गया था। आपको अर्ध गोलाकार का, अर्ध गोलाकार कटोरे की क्या बतानी थी, आयतन बताना था। तो अर्ध गोलाकार कटोरे का आयतन जो होता है <coughs> वो होता क्या है, वो होता है दो बटा तीन गुणा पाई, दो बटा तीन पाई, मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला भर दिया, दो बटा तीन पाई आर क्यूब। तो आर की वैल्यू कितनी है, पैंतीस बटा दस, मैंने इसको खोल दिया पैंतीस बटा दस और इसको भी खोल दिया पैंतीस बटा दस। आप इसको सारे को सॉल्व कीजिए, आपका कट जाएगा, ठीक है। सात से ये कटा पांच बार, पांच और दो दस, ये दस से दस कट गया। अब जो भी आप इसको कैलकुलेट करेंगे ये आपके पास 89.8 समथिंग आपके पास बनेगा, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 106, शंकु का आयतन आपको बताना है, डायरेक्ट फॉर्मूला। और अगले कल आपका नॉन मेडिकल टैट का आपका एग्जाम रहेगा, तो उसके लिए भी आपके ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे। वॉल्यूम ऑफ क्यूब की यहाँ से फॉर्मूला पूछा गया था, तो ऑप्शन सी एक बटा तीन पाई आर, हाँ पाई आर स्क्वायर एच, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच जो है ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 107, यहाँ पे धनात्मक की बात आपसे बोली गई थी, तो जब भी आप इसको लिखते हैं तो कौन सी सर्वसम्मिका लागू नहीं होती है। ऑप्शन ए को अंडर रूट ए बी को आप तोड़ के लिख सकते हैं, अंडर रूट ए अलग लिख दिया, अंडर रूट बी अलग लिख दिया, लिख सकते हैं। जब एक बटा ए बटा बी पूरे का होल का रूट है, इसका मतलब ए का रूट अलग बी का रूट अलग, ये भी आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फॉर्मूला आप लगाएंगे A square plus B square plus two A B, तो इसको भी आप लिख सकते हैं, लेकिन ऑप्शन डी में आप ये नहीं लिख सकते। जब आप ए को एक से गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर आएगा, ये यहीं से आपका फॉर्मूला जो है वो गलत हो गया है, तो ऑप्शन डी जो है वो इसका सही आंसर था, जिसमें आपकी सर्वसमिका लागू नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 108 है, बिल्कुल आसानी से सरल करना था आपको, और ये हिंट आपको क्वेश्चन में पहले ही दिया गया था, ए की पावर m divide by ए की पावर n, जो आपका क्वेश्चन था उसका फॉर्मूला होता है ए की पावर m माइनस एन, तो वहीं से सॉल्यूशन करना था। सात की पावर एक बटा पांच पहले थी, तो नीचे से जब सात ऊपर आएगा तो इसकी पावर कॉमन हो जाएगी, मतलब कि सात आपका कॉमन चलेगा और घातांक कॉमन है और घात जो है वो माइनस में चली जाएगी। तो यहाँ पे इसको आप सॉल्व करेंगे, एलसीएम लिया, पाँच तिया पंद्रह, या आएगा तीन माइनस के पाँच, तो आपके पास क्या बना, सात की पावर माइनस दो बटा पंद्रह, सात की पावर माइनस दो बटा पंद्रह, कौन सा ऑप्शन है जी, सात की पावर माइनस दो बटा पंद्रह, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। आई होप आपको क्वेश्चन बिल्कुल आसान भाषा में समझ आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिलोम आपको बताना था, पहले आप गुणा कीजिए, ये आना था माइनस दो बटा पाँच, आपने क्या किया, गुणा किया, दो को एक से किया दो, नीचे आ गया पाँच, माइनस को माइनस किया प्लस, अब इसका रिवर्स करना है तो यानी कि पाँच बटा दो, तो ऑप्शन सी जो था वो इसका राइट आंसर था। एट्थ लेवल का क्वेश्चन है, एट्थ क्लास का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, एक समबाहु, एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या आपको ज्ञात करनी है यदि प्रत्येक अंतःकोण जो है एक सौ पैंसठ। देखिए इसमें फॉर्मूला आपको लगाया जाता है, अंतःकोण कितना है एक सौ पैंसठ है। अब जब भी एक भुजा की बात की जाती है तो ये एंगल कितने का बनता है, ये एंगल बनता है आपका एक सौ अस्सी डिग्री का। तो देखिए एक सौ अस्सी में से आपको एक सौ पैंसठ कम करने हैं तो आपके पास कितना आया, एक सौ पैंसठ और पाँच सत्तर, सत्तर और दस अस्सी, यानी कि पंद्रह डिग्री आपके पास बचा। ठीक है, इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। अब पंद्रह डिग्री आपके पास बैलेंस बचा। जब आपको भुजाओं की संख्या निकालनी है तो आप क्या करेंगे, तीन सौ साठ को आप पंद्रह से भाग दे देंगे, तो आपके पास जो राइट आंसर आना है वो है चौबीस। ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर था। इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। नेक्स्ट देखिए एक सौ ग्यारहवां क्वेश्चन है। यहाँ पे ये भी इसी तरीके का एक अंडरस्टैंडिंग का आपका क्वेश्चन था। ये अगर कोण पचास डिग्री का है तो ये भी आपका कितने का होगा, पचास डिग्री का हो सकता है, हो सकता है ना। इसका मतलब अब ये जो स्ट्रेट लाइन है ये कितने का एंगल बनाती है, अभी मैंने आपको बताया कितने का बनाती है, एक सौ अस्सी का। तो पचास में मैं कितने ऐड करूं कि ये एक सौ अस्सी का बन जाए, तो एक सौ तीस ऐड करना पड़ेगा, यानी कि z जो है वो एक सौ तीस आएगा। तो z देखिए ये है x, ये है y और ये है z। z एक सौ तीस कहाँ पे है, ऑप्शन बी में है, तो ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये आमने सामने वाले कोण जो होते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो अगर ये एक सौ तीस आएगा तो ये भी कितना आएगा, एक सौ तीस ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक सौ बारह क्वेश्चन है, पाइथागोरस ट्रिक आपको बतानी थी। ट्रिपलेट रूल, ट्रिपलेट रूल का मतलब क्या होता है, ट्रिपलेट रूल आपका एक ऐसा फिनोमिना जिसमें आप डायरेक्ट वैल्यू को याद रख सकते हैं। यदि आपके पास आधार तीन है और लंब चार है तो हमेशा और हमेशा कर्ण आपके पास पांच ही आएगा। वैसे ही आपके पास कुछ ऐसे रूल हैं जैसे कि आधार आपके पास पांच है, लंब आपके पास बारह है, तो कर्ण हमेशा आपके पास तेरह आएगा। तो ये ट्रिपलेट रूल बनता है जिसमें आधार, लंब और कर्ण की बात की गई है। तो ऐसा कौन सा सदस्य है जिसमें छह आता है? यदि अगर छह आएगा तो किसी की साइड आठ होगी, किसी की दस होगी, ये फिक्स है। तो ऑप्शन डी जो था वो इसका बिल्कुल सही आंसर था। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी स्कैन नहीं हुआ है तो इसको इंग्लिश में हम रीड कर लेते हैं। बहत्तर percent, seventy two percent of twenty five student are good in science, ठीक है, बहत्तर प्रतिशत जो यानी कि पच्चीस स्टूडेंट में से, यानी कि 25 छात्रों में से बहत्तर प्रतिशत ऐसे हैं जिनको साइंस अच्छी लगती है। आपको बताना कितने बच्चों को साइंस अच्छी नहीं लगती है। तो अगर बहत्तर प्रतिशत को अच्छी लगती है, इसका मतलब अट्ठाईस परसेंट को अच्छी नहीं लगती है, तो ये कट जाएगा पच्चीस चौका सौ, चार से अट्ठाईस कटा सात बार। सात बच्चे ऐसे हैं जिनको साइंस अच्छी नहीं लगती है। पच्चीस में से सात बच्चे ऐसे हैं जिनको साइंस अच्छी नहीं लगती है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट देखिए, गुणनखंड आपको बताने थे तो आप इसको ब्रेक कर सकते हैं। ये आपके पास है बारह एक्स स्क्वायर माइनस के सात एक्स प्लस के एक, सम और प्रोडक्ट का फॉर्मूला आप लगाइए। टेंथ का थर्ड चैप्टर का ये क्वेश्चन था। यह यहाँ पे आना था आपके पास चार एक्स माइनस के तीन एक्स प्लस के एक। अब आप इसको कॉमन ले सकते हैं, चार एक्स आपने कॉमन लिया, अंदर बचा आपके पास तीन एक्स माइनस के एक, यहाँ पे आएगा माइनस एक और अंदर फिर से तीन एक्स माइनस एक। तो आपके पास फॉर्मूला बना चार एक्स माइनस का एक और ये तीन एक्स माइनस के एक। तो ऑप्शन बी जो था वो इसका राइट आंसर था। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। 115 क्वेश्चन नाइन्थ, नाइन्थ क्लास का प्रोबेबिलिटी के चैप्टर का पूरा का पूरा सेम टू सेम क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया था, बिल्कुल same to same question. 14 chapter आपका नाइन्थ क्लास में एनसीईआरटी में दिया गया है प्रोबेबिलिटी का। 14 या शायद फिफ्टींथ चैप्टर है, आ, हाँ फिफ्टींथ चैप्टर, पंद्रहवां चैप्टर है आपका ये, हाँ। तो आपका ये उस प्रोबेबिलिटी के चैप्टर का डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया, बिल्कुल सेम टू सेम, बिल्कुल सेम टू, कोई चेंज नहीं किया गया उस क्वेश्चन में। तो देखिए बोला गया था 30 गेंदें हैं, 6 बार चौका मारा जाता है, चौका ना मारने जाने की प्रायिकता बतानी है। अगर 6 बार चौका मारा गया, 30 गेंदें टोटल मैंने कराई, अगर आपने 6 गेंदों में चौका मारा, इसका मतलब आपने 24 गेंदों में कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, चौका नहीं मारा, 6 गेंदों में ही मारा है, तो चौबीस बटा तीस। कौन सा ऑप्शन था? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर था। ये चीज आप ध्यान दीजिए, बिल्कुल आसान से क्वेश्चन दिए गए थे। अगला क्वेश्चन था शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको निकालना था। एल की यानी कि तिर्यक ऊंचाई 10 दी गई थी, रेडियस आपके पास दिया गया था 7। डायरेक्ट फॉर्मूला आप लगाइए, डायरेक्ट फॉर्मूला आप लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ, एक सौ सोलह, क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह का जो फॉर्मूला है वो है आपके पास पाई आर एल। पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, रेडियस दिया है आपके पास सात और एल की वैल्यू है दस। सात से सात कट गया, दस को, बी बाईस को दस से करेंगे दो सौ बीस, ऑप्शन डी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक सौ सत्रह, चार लीटर और पाँच सौ एम एल दही है, ठीक है, यानी कि साढ़े पैंतालीस सौ एम एल मैं लिख सकता हूँ, पैंतालीस सौ एम एल क्या है, दही है, तो 25 लीटर वाले गिलास में डालना, तो 25 से क्या कर दीजिए, भाग कर दीजिए, 25 को 45 से, अ, साढ़े चार सौ से काटेंगे 18 और एक जीरो और, यानी कि 180 गिलास आपको टोटल लगेंगे, जिसमें 25 एम एल क्या आ रहा है, दही आ रहा है। ऑप्शन बी जो था इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ था, कौन सा कथन सत्य था? तो देखिए ये भी आपका हिट एंड ट्रायल है। हिट एंड ट्रायल का मतलब होता है ऑप्शन से आप क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। तीन विषम संख्याओं का योग सम होता है, जिनको क्वेश्चन नहीं आते उनके लिए बता रहा हूं। तीन कोई भी विषम संख्याएं ले लीजिए। विषम संख्याएं कौन सी होती हैं? ओड संख्याएं, ठीक है, ओड संख्याएं यानी कि एक, उसके बाद तीन और पांच, तीन संख्याएं ले ली। इनका सम क्या होता है बोला, इनका जो योग है वो हमेशा सम होता है। देखिए पांच और तीन आठ और एक नौ, सम ऐड करने पे कितना आया नौ। क्या ये सम संख्या? नहीं, तो इसका मतलब ऑप्शन ए तो गलत है। ये क्या आपकी विषम संख्या है। ऑप्शन बी को चेक करते हैं, दो विषम संख्याएं ले लो बोला, ठीक है, विषम संख्या मैंने ले ली दो को, कोई भी ले लो, एक ले ली और तीन ले ली, और एक कोई सम संख्या ले ली, ठीक है जी, मैंने ले लिया छह ले लिया, ठीक है, ये चार ले लिया, कुछ भी आप ले सकते हैं। उनका जो योग है वो बोला हमेशा क्या होता है, सम होता है। अब मैंने छह और तीन नौ और एक दस, अब दस आ गया, इनका योग कितना आया, इनका योग आया दस, यानी कि दस क्या है, सम संख्या है, तो ऑप्शन बी आपका सही है। बाकी आपको ऑप्शन को चेक करने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन 119 सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आज के इस पेपर का। तो देखिए दो से बारह तक प्राकृतिक संख्याएं लिखिए। ये थोड़ा सा क्वेश्चन जो था वो इसमें मेरे को डाउट था, आप इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो कमेंट करके जरूर बताइए क्या इसका क्वेश्चन था। मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था 29 क्वेश्चन जो थे वो मैंने सॉल्व किए थे, लेकिन इस क्वेश्चन में कहीं ना कहीं पे मेरे को कोई मिस्टेक लग रही है, आप इसको जरूर चेक कीजिए, इसका आंसर कमेंट कीजिए। लास्ट क्वेश्चन बिल्कुल ईजी था, 120 क्वेश्चन, तो इसको आप सॉल्व करेंगे, तीन दूने छः और एक सात बटा तीन माइनस ये आएगा तीन और तीन एकम तीन, तीन और दो पाँच, तो एलसीएम आपके पास तीन, सात में से पाँच के आंसर बना दो बटा तीन, दो बटा तीन, ऑप्शन सी जो था इसका राइट आंसर था। आई होप आपने जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे अभी तक सॉल्व किए हैं उसमें लगभग 25 से ज्यादा क्वेश्चन आपके बिल्कुल सही हों। जल्दी ही मैं जीके के सेक्शन को भी यहाँ पे अपलोड करूंगा। अगर आपको क्लास अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें और Vijaypath government exam preparation app आप डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, जहां पे आपको अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग आप अपनी टेस्ट सीरीज जो है वो परचेज कर सकते हैं। आई होप आपको क्लास अच्छी लगी, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।